नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का वहीं चीर पर्चे दोस्तों पस्तेत हूं आप सभी की सेवा में एक और महत्पूर जनकारी के साथ फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम जानेंगे सिंहाडा खाने के फायदे और कुछ नुकसान के बारे में मौसमी फल हमें कई तरह की विमारियों से बचाता है वैसे ही सर्दियों के दिनों में एक खास फल पाया जाता है जिसका नाम है सिंहाडा वैसे सिंहाडा भारत के अलग-अलग राज्यो में अलग-अलग नामों से जाना जाता है अंग्रेजी में इसे water chestnut या Indian water chestnut या water caltrop या water caltrops भी कहते हैं हिंदी में सिंहाडा, उर्दू में सिंहारा, पंजाबी में गानरी, मराथी में सेगाडा या सीगाडा, मलया आलम में करीम पोलम, तमील में चिमकारा ऐसे ही अलग-अलग अस्थानी भासाओं में अलग-अलग नामों या मिलते जुलते नामों या उच्चारणों से जाना जाता है ये सर्दियों के दिनों में पाया जाता है, जनरली ये सितंबर या अक्टूबर के महीनों से मिलना सुरू हो जाता है सिंहाडा जली पौधे का फल है इसकी खेती जीलो तलाबो नदियों में की जाती है ये सरीर में सक्ति प्रदान करता है सरीर में खून की कमी नहीं होने देता दर्द को कम करने वाला है गर्भवती महिलाओं के लिए इसका सेवन बहुत ही लाबदायक है इसमें मौझूद पोशक्तत्व जैसे बिटामिन A, सिट्रिक एसीड, फासफोरस, प्रोटीन, नेकोटेनिक एसीड, मैगनीसियम, आयोडीन, मैगनीज, थाइनिन, बिटामिन C, कैलसियम, जिंक, आयरन, पोटैसियम, सोडियम, डाटरी फाइबर, बीटा, एमिलेज, टैनिन, पाये जाते हैं, गर्वती महिलाओं के लिए फायदे मंद है सिंहडा, जिहां फ्रेंट्स, सिंहडा गर्वती महिलाओं के लिए किसी वर्दान से कम नहीं है, सिंहडा गर्वपात होने से रोकता है, जिहां फ्रेंट्स, जिन महिलाओं का गर्व, गर्वकाल पूरा होने से पहले ही बच्चा गिर जाता हो उन्हें खूप सिंहाड़े का सेवन करना चाहिए। यह गर्भ पात होने से रोकता है। इसके उपयोग से भूरुड को पोसड मिलती है। और मा की भी सेहत अच्छी बनी रहती है। गर्भासे की कमजोरी के कारण यदि गर्भ नठ हरता हो तो गर्भ धारण के बाद ताजा सिंहाड़ा खाना चाहिए। सिंहाड़े का हलवा दूद के साथ खाना चाहिए। खास तौर पर जिनका गर्भ सात महीने का हो गया हो या उससे उपर हो उनके लिए बहुत ही लाबद सेवन करने से लाब मिलता है। के बारे में जो लोग नहीं जानतें उनको थोड़ी सी जनकारी देते चलू। रक्त प्रदर महिलाओं में होने वाला एक रोग है, रक्त प्रदर यानि मेट्रो रेजिया, रक्त प्रदर को अंग्रेजी में मेट्रो रेजिया कहते हैं, रक्त प्रदर गर्भासे से खून का बहना को संदर्भित करता है, कुछ लोग रक्त प्रदर को माहवारी से जोड ले क्योंकि यह महीने के गलत समय पर होता है रक्त प्रदर के कई संभावित कारण हो सकते हैं जैसे गर्भ निरोदक गोलियों का इस्तमाल या मस्तिक्स की समस्या से हार्मोनल असंतुलन घाव का निसान गर्भासे ग्रीवा या योनी की सूजन या संक्रमड गर्भात का कारण इत कि अलामा बार-बार ब्रेडिंग हो तो तुरंत अच्छे बड़े हस्पीटर में जाकर जाच करवाएं क्योंकि जास सहीं पता चलेगा कि हर्मोनल असंतुलन है या जिवाडू संक्रमड हैं समय रहते आपकी जागरूत्ता और तुरंत लिया हुआ निरड़य आपको एक ब सुलबा बनाकर खाने से श्वेत प्रदर ठीक होता है। सुखे सिंहाडा का चूर बनाकर 3-3 ग्राम की मात्रा में सहत के साथ प्रतिदिन सुबह साम सेवन करने से सभी प्रगार के प्रदर रोक ठीक हो जाते हैं। 25 ग्राम सिंहाडा, 10 ग्राम सोना गेरू और 25 ग्राम मिसरी को एक साथ पीश कर 5 ग्राम की मात्रा में प्रति दिन सुबह साम सेवन करें इससे प्रदर में लाब मिलता है सिंहाडा का रस निकाल कर सुबह साम सेवन करने से प्रदर रोग ठीक होता है सोते समय पेसाब का निकल जाना अगर आप इस समय से जूज रहे हैं तो सिंहाडा आप के साथ सुभर साम सेवन करने से रात में सोते समय पेसाब का निकल जाना ठीक होता है। सिंहाड़ा में कैल्सियम भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। इसे खाने से हड़िया और दाथ दोनों ही मजबूत रहते हैं। साथ ये आखों के लिए भी फायदेमंद होता है। आयुर्वेद में कहा गया है कि सिंहाड़े में भैस की दूद की तोलना में 22% अधिक खनीज लवड और च्छार तत्व पाये जाते हैं। बैज्यानिकों ने तो इसे अमरित तुल बताते हुए इसे ताकतवर और पौश्टिक तत्तों का खजाना बताया है। इस फल में कई औसधी गुड हैं जिनसे सूगर, अलसर, हिदय रोग, गठिया जैसे रोग से बचा हो सकता है। बुजुर्गों और गर्भवती महिलाओं के लिए तो ये काफी गुड कारी है। सिंहाडा सरीर में उर्जा देता है। इसलिए इसे वर्त के खाने में सामिल किया जाता है। इसमें आयोडीन भी पाया जाता है जो थाइराइड और घेंगा रोग में लाबदायक है। इसके सेवन से घेंगा रोग से बचा जा सकता है। सिंहाडा खाने से फटी एडिया भी ठीक हो जाती है। इसकी अलावा सरीर में किसी भी अस्थान पर दर्द या सूजन होने पर इसका लेब बनाकर लगाने से बहुत फायदा होता है। सिंहाडे से करें खुजली और दाद का इलाज। जिहां फ्रेंड्स। निब्बू के रस में सूखे सिंहाडे को घीस कर दाद पर प्रते दिन लगाएं। इससे पहले तो जलन उत्पन होती है और फिर ठंडक महसूस होती है। इसका उपयोग कुछ दिनों तक लगातार करने से दाद ठीक हो जाता है। सिंहाडा, भिंगी की जड, जहुबेर और भारंगी की जड को पीस कर पानी में मिलाकर पीने से दाद खाज खुजली दूर होती है। सिंहाडा, भिंगी की जड, जहुबेर और भारंगी की जड ददस ग्राम की मातरा में लेकर पीस लें और फिर इसमें एक कप पानी के साथ उबाल लें। जब पानी उबलकर आधा रह जाए तो इसे छान कर पीएं, इसका सेवन प्रति दिन साथ से आट दिन तक करने से तोचा की खाज खुजली दूर होती है। अतिसार या दस्त से दिलाए रहस सिंहाडा। जिहां फ्रेंट्स, अगर मसालेदार खाना खाने से दस्त की विमारी हो गई हो तो सिंहाडा का सेवन करें, दस्त में काफी फायदे मंद हैं। पाइल्स या अर्थ, अर्थात बवासीर के दर्द और ब्लीडिंग को कम करें सिंहाडा। जिहां फ्रेंट्स, कच्चे सिंहाडे का सेवन करने से पाइल्स के कारण जो ब्लीडिंग होता है, उसके दर्द और रक्त स्राव को कम करने में सहाथा करता है। बवासीर की दिक्कत होने पर कच्चा सिंहाड़ा नियमित खाने से परसानी दूर होगी। कच्चे सिंहाड़े की सीजन न होने पर सिंहाड़े की आटे की रोटियां भी खाई जा सकती है। आस्तमा के मरीजों के लिए सिंहाडा बहुत फैदेमंद होता है। सिंहाडे को नियमित रूप से खाने से साथ समंदित समस्याओं में भी अराम मिलता है। सिंहाडा बालों का संरच्छक माना जाता है। जी हां दोस्तों आज के डेट में बाल जणने की समस्या आम हो गई सिंहाडे में मौझूद नैमैनिक और लारिक जैसे एसीड बालों को नुकसान पहुचाने से बचाते हैं। बालों का जणना यम कमजोर होना पित दोस के असंतुलन हो जाने के कारण भी होता है। ऐसे में सिंहाडे के सेवन से पित दोस कम होता है इसके अलामा सिंहाडे के स से बानों की जड़ू तक पोषन पहुचता है जिससे बानों को मजबूती मिलती है एक रिसर्च में भी बताया गया है कि इसमें पोटैसीयम, जीनक, बिटामीन बी और बिटामीन जैसे पोषर्ण तद तरुत पैय जाते हैं जो बानों के लिए लाबदायक है पेसाब समंधी समस्याओं में बहुत फायदेमंद है सिंहडा पेसाब में जलन, रुक रुक कर पेसाब आना जैसी समस्याओं में सिंहडा का सिवन बहुत ही लबदायक होता है तो friends आइए सिवन करने का तरीका जान लेते हैं 20 ग्राम ताल मिश्री और 15 ग्राम घी और 30 ग्राम सिंहाडे को मिला कर ठंडे पानी के साथ प्रते दिन सुबह साम सिवन करने से पेसाब की रुकावट दूर होती है। कमजोरी करें दूर, जी हां दोस्तों, सूखे सिंगाडे को पीसकर घी और चीनी के साथ हलवा बनाकर खाने से कुछ ही सब्ता में सरीर की कमजोरी दूर होती है, कुष्ट रोग यानि की कोड में फायदेमंद है सिंगाडा, जी हां दोस्तों, सिंगाडा काकर सिंगी की जड, जाव बेर और भारंगी की जड़ को बराबर मात्रा में लेकर चूड बना ले या चूड तीन से चार ग्राम में प्रते दिन पीने से कुष्ट रोग कोड़ ठीक होता है। सिंहाड़े का रस घबराहट को दूर करता है। नकसीर में फायदे मंद है कच्चा सिंहाड़ा जिन लोगों को नाक से खून आता हो उन्हें कच्चा सिंहाड़ा खाना चाहिए। पतले दूबले लोगों के लिए सिंहाड़ा वरदान है। सिंहाडा या सिंहाडे के पावडर में मौजूद स्टार्च पतले लोगों के लिए वर्दान सावित होती है इसके नियमिस सेवन से सरीर मोटा और सक्तिसाली बनता है इसके लिए देशी गाय के घी के साथ सिंहाडे का हलवा या गुनगुने दूद के साथ पीने या खाने से कमजोरी दूर होती है सिंगहाडा तोचा के लिए बहुत ही फायदेमंद है आपको जानकर हरानी होगी सिंगहाडा हमें सुर्य से आने वाली अल्टरा वायलेट रेस से बचाता है अल्टरा वायलेट रेस अगर हमारे स्कीन से गुज़र जाए तो वहां स्कीन कैंसर होने का खत्रा रहता है यहां तक कि हमारे आखों को खराब कर सकता है हलाकि सुर्व के अल्ट्रावालेट रेज से हमें ओजोन परत बचाता है ओजोन परत हमारे पर्यावरण में मौझूद पेड़ पौधे ही बनाते हैं अल्ट्रा वालेड रेस का खत्रा गर्मियों में ज़्यादा होता है तो अगर पेड़ पाओधे नहीं हैं तो हम नहीं हैं तो फिर से अपने टॉपिक पर आते हैं सिंहाडा तोचा की जुड़ियों को कम करता है दोस्तों कि आप जानते हैं सिंहाडा ही नहीं बलकि सिंहाडे क चिलका भी बहुत ही काम का चीज है जिहां फ्रेंट्स सरीर में कहीं भी सूजन या फिर दर्द हो तो सिंहाडे की छाल को घीसकर या पीसकर लगाने से दर्द और सूजन खत्म होती है थाइराइड और घेंगा रोग में लाबदायक है सिंहाडा सिंहाडे में मौजूद इन गले में होने वाले टांसील के इलाज में लाबदायक है इसमें ताजा सिंहाडा या फिर सिंहाडे का चूड़ खाना दोनों फायदेमंद होता है सिंहाडे को पानी में उबाल कर कुल्ला करने से भी अराम मिलता है बच्चे को विस्तर पर पिसाब की समस्या से निज़ा बच्चा बहुत छोटा है पेसाब कर देता है तो कोई बात नहीं पर अढ़ाई तीन साल होने के बाद भी अगर बच्चा रात को विस्तर पर पेसाब कर देता है तो पहले तो बच्चे को सोने से पहले पेसाब कराकर सुलाएं फिर पूरे रात में भी एक दो बार जरूर बराबर मातरा में मिला कर चूड बनाने और इस चूड की चूटकी भर मातरा को पानी के साथ सुबह साम बच्चे को पिलाए इसके कुछ ही दिन तक सेवन करने के बाद बिस्तर पर पेसाब करने की समस्या दूर हो जाएगी ध्यान रहे उपचार के साथ आपको बच्चे को उ आपको रात को नीद नहीं आती या बार-बार आपकी नीद खुल जाती है तो इसके लिए सिंघाड़ा आपके लिए काफी फायदे मंद होता है। सिंघाड़े में पाली फिनालिक और फ्लेवेनोड जैसे एंटी आक्सिडेंट पाये जाते हैं जो अनिद्रा की समस्या को दूर करने में काफी हद तक सहायक होते हैं। ये वाद को सांथ करता है जिससे तनाव कम होता है जिससे अच्छी नीद लगती है। दोस्तो कच्चे सिंघाड़े का जूस या फिर कच्चे सिंघाड़े को खाने से पीलिया रोग ठीक होता है। सिंघाड़ा मदुमे रोगी भी खा सकते हैं। मदुमे में भी सिंघाड़ा फैदेमंद होता है। फ्रेंड्स अब सिंहाडा खाने के कुछ नुकसान और सावधानिया, सिंहाडा खाने के तुरंत बात पानी नहीं पीना चाहिए, पाचन प्रडाली के लिहाद से सिंहाडा भारी होता है, इसलिए ज्यादा खाना नुकसान दायक भी हो सकता है, पेट में भारी पन वह गैस बन झाल झाल